दोस्तों, जैसे ही हम किसी का नाम लेते हैं ना, जैसे मान लीजिए महात्मा गांधी, तो हमारे मन में एक छवि बनती है, उसका जो है माइंड में एक ड्राइंग बनता है कि कैसे महात्मा गांधी लाठी लिए होंगे, चश्मा लगाए होंगे। अगर ये मान ले रानी लक्ष्मीबाई का नाम लेते हैं तो यह उसका एक मन में छवि बनता है, घोड़े पे बैठी हुई, पीछे बच्चे को टांगी हुई, हाथ में तलवार ली हुई। तो इस प्रकार से हम जिस भी व्यक्ति के बारे में सोचते हैं, मान लीजिए राम के बारे में सोच रहे हैं तो राम के बारे में वो धनुष लिए हुए हैं, उनके साथ में लक्ष्मण है। तो इस प्रकार से जिसके बारे में भी सोचते हैं, हनुमान जी के बारे में अगर सोचते हैं तो मन में एक छवि बनती है, उसका ड्राइंग बनता है माइंड में, गदा लिए हुए होंगे और लंगोट पहने हुए। तो इस प्रकार से हम जिस भी व्यक्ति के बारे में सोचते हैं तो एक उसका छवि बनता है। तो दोस्तों, ऐसे ही आप सोचिए अपने बारे में कि हमारे बारे में लोग कैसे सोचते होंगे, और सोचते होंगे तो उनके मन में क्या छवि बनती होगी। अगर उनके मन में आपके लिए अगर छवि अगर बन रही है कि वो कुछ नहीं कर पा रहा है या फिर वो निकम्मा है, तो आप अपने आप को बदल दीजिए, अपने आप को ऐसा बनाइए कि हर एक कोई सोचने वाला बोले कि हाँ, ये आदमी है जो कुछ कर रहा है और करके दिखाया।